Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं लगाने वाली हूँ seeds जो मैंने plant orbit से बाय किया है और दो seeds मैंने मंगवाए थे। दोनों ही सीड मुझे रिसीव हुआ है, वर्बेना है और दूसरा पोर्तुलास। और दोनों ही सीड मैं आज लगा के देखूँगी किस तरह से जर्मिनेट होते हैं। और सीड लगाने की सारी तैयारी मैं यहाँ पे कर रही हूँ। दो नर्सरी पॉट लिए हैं मैंने और इसमें ड्रेनेज होल अच्छा होता है तो इसलिए मैं इसी में सीड को जर्मिनेट करूँगी। और यहाँ पे मैंने अच्छी क्वालिटी का कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट लिया है और साथ में मिक्स करने के लिए लिया है एक पॉट और इसी पॉट में सभी सॉइल मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो चलिए seeds को लगाते हैं और यहाँ पे आप सीड की क्वांटिटी देख सकते हैं, थोड़ी सी क्वांटिटी मुझे मिला है और ईच सीड का मैंने पे किया है फिफ्टी रुपीज़, तो टोटल हंड्रेड रुपीज़ मैंने इन सीड के पे किए हैं। तो चलिए इनको लगा के देखते हैं और किस तरह से ये जर्मिनेट होता है, ग्रो होता है कि नहीं, ये भी जानते हैं। तो सबसे पहले मैं सॉइल मिक्सचर बना रही हूँ सीड लगाने के लिए और यहाँ पे मैं वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट दोनों ही मिला के एक सॉइल मिक्सचर बनाऊँगी जिससे सीड अच्छी तरह से जर्मिनेट होते हैं। और ये दूसरी बार है जो मैं विंटर फ्लावरिंग सीड लगा रही हूँ। इससे पहले मैंने flipkart के ग्रीनरी हब्स की seeds लगाई थी, जिसकी भी जर्मिनेशन की वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है। वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको अपडेट ज़रूर दूँगी। जब मैंने flipkart की ग्रीनरी हब की seeds लगाई थी, सभी seeds अच्छी तरह से जर्मिनेट हो गए थे और sixty to seventy percent seeds germinate हुए थे। एक से डेढ़ महीना सीड जर्मिनेट होके अच्छी तरह से ग्रो हो रहे थे और बहुत अच्छी कंडीशन भी थी सैपलिंग की, लेकिन अचानक पता नहीं क्या हुआ, सभी सैपलिंग लगीसा होके नीचे गिरने लगे। मैंने इनको बचाने की बहुत कोशिश की मगर बच नहीं पाए और देखते ही देखते दो महीने के अंदर सारे सैपलिंग पूरी तरह से ख़त्म हो गई। मैं इनको बचा नहीं पाई। तो इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि पॉटिंग सॉइल सही से ना होना, सनलाइट की कमी या फिर फंगस भी हो सकता है। इसकी रीज़न तो मैं नहीं जान पाई, मगर जब भी आप कोई सीड ग्रो करते हैं तो अपने ही रिस्क में सीड ग्रो करें, ना कि किसी की वीडियो देखकर आप सीड ला के लगा देते हैं तो नहीं हुआ तो आप कंप्लेंट करने लगते हैं। ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे जब भी आप सीड ग्रो करते हैं तो आप अपने रिस्क में ग्रो करें और सीड को seeds तो लगा देते हैं, जर्मिनेट भी हो जाता है, मगर सैपलिंग को बचा पाना बहुत ही मुश्किल रहता है। तो चलिए आज मैं फिर से सीड लगा रही हूँ, देखते हैं जर्मिनेशन होता है, होता है भी है तो कितने परसेंट ग्रो होते हैं।
तो यहाँ पे मैं नर्सरी पॉट ले रही हूँ सीड लगाने के लिए, क्योंकि नर्सरी पॉट में ड्रेनेज होल बहुत अच्छे से होते हैं। जब भी ओवर वाटरिंग होता है, एक्स्ट्रा पानी होता है तो आसानी से ड्रेनेज होल से निकल जाता है। तो इसलिए मैं सीड इस बार नर्सरी पॉट में लगा रही हूँ। और यहाँ पे दो सीड लगेंगे तो मैं दो नर्सरी पॉट यूज़ कर रही हूँ और पॉटिंग सॉइल मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अभी मैं इसमें लगाऊँगी सीड और यहाँ पे मैं पूरी सीड नहीं लगाऊँगी, थोड़ी सी सीड ली है। थोड़े से सीड को मैं पहली बार लगाऊँगी, अगर जर्मिनेट नहीं हुआ तो मैं दूसरी बार भी इन्हें लगाऊँगी। तो सीड को मैं इक्वली सॉइल में लगा देती हूँ, अच्छी तरह से स्प्रिंकल कर देती हूँ। और ये जो है पोर्टुलास का सीड है जो समर में अच्छी तरह से ग्रो होते हैं, लेकिन मैं थोड़े से सीड विंटर में भी लगा के देख रही हूँ, देखते हैं किस तरह से ये जर्मिनेट होता है। स्प्रिंकल करने के बाद मैं इसमें एक पॉटिंग सॉइल का लेयर दे दूँगी, थिन सा लेयर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अभी मैं इसमें अच्छे से पानी दे दूँगी। पानी देने के बाद नेक्स्ट टाइम इसको अच्छी तरह से ड्राई होने के बाद ही पानी दे और पानी दे के इसमें मैं पूरी तरह से कवर करने वाली हूँ। और कवर करके रखेंगे तो सीड जर्मिनेशन बहुत अच्छी तरह से होती है और जल्दी से होती है। तो दोनों ही पॉट को मैं कवर करके रख रही हूँ।
इस तरह से कवर करके रखने से पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती। पॉट में मॉइस्चर क्रिएट होता है, जिससे सीड अच्छी तरह से जर्मिनेट होते हैं। और इसे मैं शेड में ही रख दूँगी, क्योंकि सीड को जर्मिनेट होने के लिए लाइट की ज़रूरत नहीं होती। एक बार ये अच्छी तरह से जर्मिनेट हो जाए तो इनको बाद में आप धूप में शिफ्ट कर सकते हैं। तो इन्हें मैं यहीं पे रख रही हूँ, घर के अंदर ही।
सीड को लगा के छः दिन हो गए हैं और मैंने इनके कवर भी हटा दी थी, चार दिन के बाद ही हटा दी क्योंकि इस पर बहुत सारे मॉइस्चर क्रिएट हो चुकी थी और ज़्यादा मॉइस्चर से सीड गल जाते हैं, तो इसलिए मैंने इनकी कवर हटा दी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी सीड अभी तक जर्मिनेट नहीं हुआ है। दोनों ही पॉट में मुझे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है जर्मिनेशन का। तो देखते हैं कुछ दिन मैं और रखूँगी और देखते हैं सीड जर्मिनेट होता है कि नहीं। अभी मैं आपको पंद्रह दिन की अपडेट दे रही हूँ और यहाँ पे कोई भी सीड जर्मिनेट नहीं हुआ है। अगर सीड अच्छा होता है तो चार या पाँच दिन में seeds जर्मिनेट हो जाते हैं, मगर यहाँ पे कोई भी सीड अभी तक जर्मिनेट नहीं हुआ है। plant orbit से मैंने सीड लिया था ये सोच के कि सीड की क्वालिटी अच्छी होगी और अच्छी तरह से जर्मिनेट होंगे, और यहाँ पे मुझे ज़ीरो रिज़ल्ट मिला है, कोई भी सीड ग्रो नहीं हुए हैं। इस बार मैंने पॉटिंग सॉइल भी सही से लगाया था और कवर करके रखा था, फिर भी मेरे सीड जर्मिनेट नहीं हुए। इसका मतलब सीड की क्वालिटी ही अच्छी नहीं थी, दोनों ही सीड नहीं ग्रो हुए हैं। तो इसके बाद मैं plant orbit से कोई भी सीड नहीं मंगवाऊंगी। और इनके जो प्लांट भी मुझे डिलीवर हुए थे बहुत ही ड्राई होके डिलीवर हुआ था।